लेके खड़े रहो।
नगमा मिराज का। वही वही शॉपिंग
Hey guys welcome back to my channel और आज हम लोग जा रहे हैं सरोजनी नगर। तो चलो मैं आप लोगों को आज सरोजनी नगर घुमाती हूँ। तैयार हो गए हैं, ये भी तैयार खड़े हैं, इधर ईशा बैठी है। ईशा ने साफ़ सफ़ाई कर ली और मैं निकल रही हूँ। निकलने के बाद वहीं मिलती हूँ सीधी। और मैं मेट्रो से नहीं जा रही, बाइक से जाऊँगी इनके साथ। और मैं ऐसे ही रेडी हो गई हूँ, बस मास्क पहनना है मुझे।
बिरयानी चाहिए।
इसको लग रही है कि इसकी भी डेनिम जैकेट आनी चाहिए। मोनिश की नहीं आई थी पिछले साल से, इसके दो साल से इसके ही कपड़े आ रहे हैं, इस साल इसके नहीं आएँगे।
भाई को अभी बड़ी मम्मी ने येलो जैकेट दिलाई है।
तो कोई बात नहीं
और तुम ये कमरा छोड़ के मत जाना।
कि मैं हो गई तैयार। एक बैग ले लिया है मैंने। बैग ले जाना बहुत ज़रूरी है, वहाँ पे सामान लेते हैं तो पन्नी लटका लटका के परेशान हो जाते हैं हम लोग। तो चलो अब ये मेरा बैग हो गया रेडी और ईशा का आज पेपर है चार बजे से, ये अपना पेपर देगी। तो ये मैंने अपना ऐसे ही बुरखा नहीं पहन रही हूँ, बस ऐसे ही जा रही हूँ। तो चलो मिलती हूँ वहीं पे सरोजनी नगर में। सो फाइनली हम पहुँच गए हैं सरोजनी नगर पर। बहुत भीड़ है यहाँ पर, बहुत ज़्यादा। ये देखिए कितनी भीड़ है इधर निकल रही है। और ये गए हैं बाइक खड़ी करने के लिए, अभी आए नहीं है। मैं एक साल बाद आई हूँ यहाँ पर और मैंने कोट डाल लिया था, सर्दी लग रही थी क्योंकि मुझे फीवर भी है। चलो मार्केट के अंदर जाके मिलते हैं आपसे। तो गाइज़ ये जो मेट्रो स्टेशन के सामने से जो गेट होता है वहीं से हमने एंट्री की है। बस वहीं पे ये देखिए कितना अच्छा गरम गरम सारा सामान मिल रहा है वहीं पर। ये शूज़ वगैरह है, कोट वगैरह है और पचास से लेके सौ रुपये तक का वहाँ पे मतलब कितना ही महँगा ले लो, कितना ही सस्ता ले लो, ये टू हंड्रेड की जीन्स वगैरह हंड्रेड में भी है वहाँ पर और हर तरह का मतलब वैरायटी है। और यहाँ एक बहुत अच्छी बात है बताते हैं, वहाँ पे कम से कम सिक्स हंड्रेड या एट हंड्रेड बताते हैं और थ्री हंड्रेड तक आराम से दे देते हैं। और यहाँ पे मुझे बहुत सारा सामान पसंद भी आया था, ज्वेलरी है, ये देखो कितनी आवाज़ लगा रहे हैं भैया। ये ऑक्सीडाइज है, यहाँ से भी मैंने लिया था एक कान का। तो यहाँ बहुत अच्छी अच्छी है मतलब बताते तो ज़्यादा रेट में है मगर आसानी से दे देते हैं। जितना आप कम कर सकते हो उतना कम करके वो लोग दे देते हैं। तो देखिए बहुत भीड़ है, बहुत ज़्यादा भीड़ है और बहुत हिम्मत चाहिए यहाँ पर वीडियो बनाने की। मुझसे तो नहीं बन पाई, मैंने अपना आप ही खुद बनाई है और ख़ुद ही नहीं वो करा है और यहाँ पे सिर्फ़ कोट ही कोट मिलेंगे। ये डबल रेट के बताते हैं, आप आराम से यहाँ से टू हंड्रेड का ले सकते हो। मतलब बताएँगे एट हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड का यहाँ बताया जाता है। आप बार्गेनिंग करते करते नीचे मतलब आ जाओगे तो यहाँ पे टू हंड्रेड का, थ्री हंड्रेड का आराम से मिल जाता है। और लॉन्ग भी है, शॉर्ट भी है और ये पर्स जो है ये थ्री हंड्रेड फिफ्टी का है। तो वैरायटी अच्छी है छोटी छोटी चीज़ें भी बहुत बढ़िया मिल जाती हैं। ये देखिए हेयर बैंड है यहाँ पर और बस ऐसे ही साइड से साइड लगी हुई सामान है। आपको ज़्यादा ढूंढना नहीं पड़ता है और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ इस टाइम गर्म कपड़े का सीज़न है, वही मतलब विंटर है तो वही चल रहा है। जीन्स की जैकेट वगैरह हैं जो मैं लेकर भी आई हूँ, तीन लेकर आई हूँ, एक मोनिश की, दो ईशा की मैं, और बहुत कम रेट की मिल जाती है यहाँ पर। मैंने तो पचास पचास रुपए की भी ख़रीदी है वहाँ से दो। तो आप जैसा मर्ज़ी अपना, जैसा जिस पर डिपेंड करता है कि जो मतलब जितनी ज़रूरत हो उसके हिसाब से आप ख़रीद सकते हो। तो ये महँगी वाली है यहाँ पे, ये फ्रेश माल है तो ये ज़्यादा महँगा है यहाँ पे। तो मैंने तो थोड़ा सा, ये देखिए मैं टी शर्ट देख रही थी गर्म, क्योंकि मुझे विंटर में, सर्दियों में ये टी शर्ट वगैरह ही डालती हूँ। वैसे तो मैं गई किसी और काम के लिए थी, जो चीज़ लेने गई वो तो मुझे मिला नहीं, और चीज़ लेकर आ गई हूँ वहाँ से सामान। तो चार टी शर्ट ली है मैंने, उसका मैं होल बनाऊँगी, आगे आप लोगों के साथ शेयर करूँगी सारा सामान जो भी लाई हूँ। ज़्यादा नहीं लाई थी क्योंकि बहुत बड़ा किसी के साथ वो हो गया था मतलब किसी की डेथ हो गई थी तो मैं वहाँ से आ गई थी, मुझे कॉल, फ़ोन चला गया था यहाँ से तो मैं फिर ज़्यादा नहीं ख़रीदारी करी और जल्दी से मैंने आने की कोशिश की। जा भी नहीं पाई मैं जिसके यहाँ जाना था, क्योंकि कोई अपना ही रिलेशन में था जिसकी डेथ हो गई थी तो बस इस वजह से मैं जल्दी ही आ गई थी। तो यहाँ से मैंने चार पाँच टी शर्टें ख़रीदी थी और ईशा के थोड़े बहुत कपड़े ख़रीदे, बस।
तो गाइस तो फाइनली मैं घर आ गई हूँ और sarojini nagar में इसलिए ज़्यादा नहीं दिखा पाई। वहाँ एक फ़ोन आ गया था, किसी की डेथ हो गई थी तो इस वजह से हम लोग बहुत जल्दी आ गए थे। आने के बाद बस मैंने चाय पी है और मैं वहाँ पहुँच भी नहीं पाई क्योंकि चार बजे का टाइम था जाने का, मैं बहुत लेट हो गई थी। और ये देखिए सारा सामान ऐसे ही फैला हुआ कपड़े जो मैं लेकर आई हूँ।
हुक में लगाओ जब देखेंगे।
तो नहीं दिखाऊँगी तो बाद में एक साथ इनका एक साथ ही होल बना के दिखा दूँगी जो जो मैं वहाँ से लेकर आई हूँ, क्योंकि अभी टाइम नहीं है, रात हो चुकी है बहुत ज़्यादा। साढ़े छः हो रहे हैं। बस मैंने चाय पिए और खाया भी नहीं है, कुछ भी मोमोज लेकर आए थे वही खा लिए। खाना भी सुबह का हम लोग खाए हुए थे। तो आज बस थोड़ा सा उस बच्चे का सुन के, बच्चा नहीं था, बड़ा ही था, उन्नीस साल का था माशाल्लाह, जिसका इंतकाल हो गया। तो बस उस वजह से हम लोग वहाँ से आ गए थे, कुछ अच्छा भी नहीं लगा। फिर ज़्यादा हम ख़रीदारी नहीं कर पाए, क्योंकि
ये कोट है कोट।
हाँ ये कोट है। तो बस इसी वजह से अब ये सारा
तो तुम लोगों को तो है ना।
पापा जी मैं ऐसी चीज़ नहीं पहनता।
ईसा ने ही फैला रखा है अभी तो। बस जो लेकर आई हूँ तो ये देख रही है और ये लेकर आई थी वहाँ से, ये देखिए, मैं ये दिखाती हूँ आपको। एक ये है, ये वहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ का मिल गया था, ये बहुत अच्छा लगा, हमें पसंद आया। तो इन्होंने बोला ये भी ले लो। और जिस चीज़ के लिए मैं गई थी वहाँ नहीं मिला मुझे, क्योंकि मैं गरम प्लाजो या लैगी जो भी मिलती, ट्राउज़र वगैरह गरम के लिए गई थी, मुझे वो नहीं मिला। तो बस एक ही कमीज़ थी मेरी, ये लेकर गई थी मैं। इसके ऊपर का भी मुझे लेना था, इसका भी नहीं मिला मुझे। तो बस ज़्यादा कुछ नहीं लाई थी, जो लेकर आई हूँ यही है। और इसका मैं सारा सामान आपको बाद में दिखाऊंगी क्या क्या मैं लेकर आई हूँ। और अपनी टी शर्ट वगैरह लेकर आई थी गरम, क्योंकि मैं सर्दियों में गरम टी शर्ट ही ज़्यादा पहनती हूँ घर में। तो चलो गाइस, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक SHARE subscribe कर दीजिएगा। वीडियो का एंड करती हूँ क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब हो रही है, सर में बहुत दर्द हो रहा, थक गई है बहुत ज़्यादा, और फीवर भी आ रहा है। देखो पूरा यहाँ से यहाँ से सारा रेड हो रहा है मेरा फीवर की वजह से। तो हाँ नहीं, ये देखो यहाँ से। तो चलो दुआओं में याद रखिएगा। बाबा अल्लाह हाफिज़। ईशा बाय कर दो।